Hello everyone and welcome to our channel Apna Insurance Wala। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Insurance क्या होता है और Insurance लेना इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। Insurance is generally defined as contract which is called a policy. Insurance एक कॉन्ट्रैक्ट की तरह होता है और जनरली नॉर्मल टर्म्स में हम उसे पॉलिसी कहते हैं। In which an individual gets financial protection. एक हर पर्टिकुलर पर्सन को, एक पर्सन को जिसमें फाइनेंशियल प्रोटेक्शन मिलता है। अगर उनकी लाइफ में किसी भी तरीके का कोई डैमेज होता है तो कंपनी, जिस कंपनी से उन्होंने Insurance लिया है वो उन्हें उस डैमेज के बदले एक कंपनसेशन देता है या एक फिक्स मनी होता देता है जितने का उन्होंने Insurance लिया होता है उसके अकॉर्डिंग। Insurance एक फाइनेंशियल अरेंजमेंट की तरह होता है जो प्रोवाइड करता है प्रोटेक्शन कोई भी फाइनेंशियल लॉस के लिए। फॉर एग्जांपल के लिए जैसे कि हम मोबाइल खरीदते हैं तो हम उसका Insurance कराते हैं और अगर उसमें कोई डैमेज होता है तो वो Insurance कंपनी उस डैमेज के बदले कुछ कंपनसेशन देती है। ऐसे ही हम कार का या किसी की लाइफ का जो Insurance कराते हैं तो ये सब Insurance कराने का रीज़न यही होता है कि अगर कुछ भी डैमेज हो जाता है तो कंपनी उसके बदले में कुछ कंपनसेशन देती है। Insurance एक मेथड है by which you can protect yourself. Insurance के हेल्प से आप खुद को भी प्रोटेक्ट कर सकते हो, आप अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट कर सकते हो, ताकि आगे आने वाली कोई भी पैसे से रिलेटेड प्रॉब्लम हो उसे आपको फेस ना करना पड़े। अब जान लेते हैं कि Insurance इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। बहुत सारे कारण हैं Insurance इंपॉर्टेंट होने के। सबसे पहला कारण होता है पीस ऑफ माइंड। अगर आपने पहले से ही किसी आने वाले ओकेज़न के लिए प्लानिंग की हुई है तो 100% आप पीस ऑफ माइंड रहेंगे। फॉर एग्जांपल के लिए आपके बच्चे की शादी हो, चाहे बच्चे का एजुकेशन हो या आपके अपनी हेल्थ से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, तो अगर आपने आज ही से सब कुछ प्लान किया हुआ है, जैसे कि हम हेल्थ Insurance की बात करते हैं या लाइफ Insurance की बात करते हैं या बच्चों की एजुकेशन के प्लान्स की बात करते हैं, अगर आज ही से आपने प्लानिंग की हुई है प्रॉपरली तो कल के दिन आप एक बेफिक्र ज़िंदगी जिएंगे ये सोच के कि अब सब कुछ प्लान्ड है, अगर कभी कुछ भी हो जाता है लेकिन मेरे काम जो है वो रुकेंगे नहीं, वो पूरे होंगे। दूसरा रीज़न होता है फाइनेंशियल प्रोटेक्शन। जैसे हमने अभी बात करी, पैसों से रिलेटेड आपको बहुत तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा, आपको या आपके परिवार को। दूसरी बात, complete protection for you and your family and tax benefits. ये भी बेनिफिट एक होता है कि टैक्स में आपको इसकी रिबेट मिलती है। अचीव रिटायरमेंट गोल। बहुत सारे ऐसे प्लान्स हैं Insurance में जो भी Insurance कंपनी आपको देती है, जिससे आप लेते हैं प्लान्स, वो आपको रिटायरमेंट से रिलेटेड भी कुछ सेविंग्स आज ही से करने के लिए कहती है, ताकि आप जब आपका रिटायरमेंट आए तो आप अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से बिता सकें। अचीव लॉन्ग टर्म गोल, जैसे कि हमारी लाइफ के लॉन्ग टर्म गोल होते हैं। कई लोग चाहते हैं कि हमारे रिटायरमेंट के बाद हम वर्ल्ड टूर करें, या कई लोगों के अलग-अलग सपने होते हैं, तो वो उन सपनों को पूरा करने के लिए भी एक Insurance प्लान लेते हैं। देखिए, Insurance सिर्फ इसलिए नहीं लिया जाता है कि आप उस Insurance से कि आपके जाने के बाद वो मनी आपको मिलेगा, ये ये रीज़न नहीं होता सिर्फ एक Insurance लेने का। Insurance को एक हम सेविंग की तरह भी लेते हैं कि इन फ्यूचर में ये हमारा पैसा सेव होता रहेगा और इन फ्यूचर में ये एक साथ जब हमें पैसा मिलेगा तो इसका यूज़ हम जहाँ चाहेंगे वहाँ कर पाएंगे। दूसरा होता है फॉर सेविंग पर्पस। ऑब्वियसली बात है जो अभी मैंने आपको बताया, सेविंग के पर्पस से भी Insurance का यूज़ किया जाता है। एंड प्रोटेक्ट योर बिजनेस, जैसे आप कोई बिजनेस शुरू करने जा रहे हैं, वो जो उनके बड़े-बड़े बिजनेस होते हैं वो लोग अपने बिजनेस के लिए भी Insurance लेते हैं ताकि कभी कोई मिसहैपनिंग हो जाती है, जैसे कहीं आग लग जाए या कोई ऐसी बात हो जाए, बिल्डिंग गिर जाए, तो इन सब के लिए प्रोटेक्ट करने के लिए भी Insurance की ज़रूरत होती है। रिस्क कवर होता है, किसी की ज़िंदगी का रिस्क कवर है। और कई सारे Insurance प्लान्स अगर आपने सुने होंगे, उसमें ये गारंटीड होती है कि अगर, अ, किसी जो प-, पर्सन है, अगर वो प्लान, वो अगर वो उसके साथ कुछ मिसहैपनिंग होती है या उसकी डेथ हो जाती है, उसके तो बाद उसकी फैमिली में जो भी नॉमिनी बनाया जाता है उसको, अ, पूरा पैसा मिल जाता है। तो ये रिस्क कवर की तरह भी काम करता है। नेक्स्ट है प्रोटेक्ट द चाइल्ड फ्यूचर। जैसे कि हमने अभी बात करी, बच्चों के फ्यूचर के लिए Insurance लेना बहुत ही प्रॉफिटेबल होता है। बच्चों की पढ़ाई से लेकर बेटी की शादी से लेकर हर चीज़ के खर्चों का अगर आपने पहले से सेविंग किया हुआ है तो ये एक बहुत ही अच्छा प्लान है जो हमेशा आपके बच्चे के फ्यूचर को प्रोटेक्ट करते रखता है। तो आज हम जिस Insurance कंपनी की बात कर रहे हैं वो है LIC। LIC की फुल फॉर्म है life insurance corporation of India. तो सिंपल सी डेफिनेशन है, what why is life insurance important. Life insurance important इसलिए है क्योंकि ये एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है हमारी फैमिली को। अगर हमारे साथ कुछ अनफॉर्चुनेट होता है, यानी अगर हमारी डेथ हो जाती है, तो उसके बाद हमारी फैमिली को एक अमाउंट प्रोवाइड कराता है, फाइनेंशियल सिक्योरिटी प्रोवाइड कराता है। तो अब बात करते हैं LIC के बारे में। LIC होता क्या है? ये एक नेशनलाइजेशन इसे मिला था 19 जून 1956 में। इसका स्लोगन है your welfare is our responsibility. इनका जो टैगलाइन है वो है ज़िंदगी के साथ भी और ज़िंदगी के बाद भी। जो LIC का मेन पर्पस है टैक्स बेनिफिट कराना और achieve retirement goal, retirement goal को अचीव करना, अचीव लॉन्ग टर्म गोल्स जिनके बारे में हम अभी बात कर रहा था की थी। फॉर सेविंग पर्पस भी हम LIC का यूज़ करते हैं। हमें अपने बिजनेस को प्रोटेक्ट करना है, कोई रिस्क कवर करना है, अपने बच्चे का फ्यूचर प्रोटेक्ट करना है, इन सब पर्पस के लिए हम LIC का यूज़ करते हैं। तो ये हमारा चैनल है Apna Insurance Wala। इस चैनल में हम आपको LIC से रिलेटेड जितने भी प्लान्स हैं उसकी डिटेल देने की कोशिश करते हैं। हमारी अपनी वेबसाइट भी है W W W dot Apna insurance Wala dot co dot in में आप जाके चेक कर सकते हैं, बहुत सारे प्लान्स आपको दिखेंगे। इसके अलावा सोशल मीडिया में भी हम अवेलेबल हैं, Twitter में, आप Telegram में भी हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, Facebook में से हमें हमसे कनेक्ट हो सकते हैं और LinkedIn में भी हम अवेलेबल हैं।
हम अपने बारे में थोड़ा सा आपको बता देते हैं। हम एक LIC के रिप्रेजेंटेटिव हैं, यानी एक LIC एजेंट हैं जो फाइनेंशियल एडवाइज़र की तरह काम करते हैं। और हमारे, हमारा एक पूरा ब्रांड है Apna Insurance Wala. इस ब्रांड के जो ऑनर है वो है उपासना वाजपेयी एंड विवेक वाजपेयी। हमारा सिंपल सा मिशन है कि जितनी भी अनसर्टेनिटीज़ होती हैं किसी की ज़िंदगी में, उसे प्रोटेक्ट करना, आपको पीस ऑफ माइंड प्रोवाइड कराना इंश्योरेंस सॉल्यूशन के द्वारा। अगर आप Apna Insurance Wala से इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो कुछ सर्विसेज हैं जो हम आपको हमेशा अवेलेबल होती है। जैसे हम पर्सनली सर्विस देते हैं सबको, इंश्योरेंस से रिलेटेड जितनी भी सर्विस होती है आपको टाइम टू टाइम याद दिलाना कि आपका प्रीमियम आ गया है, और किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम आती है, टैक्स से रिलेटेड आपको कुछ डॉक्यूमेंट बनाने हैं, वो सब चीज़ें हम आपको पर्सनली सर्विस प्रोवाइड कराते हैं। हमारा जो मेन मोटिव है वो कस्टमर सेंटर अप्रोच है। हम आपको अगर प्लान दिखाएंगे तो आपके अकॉर्डिंग प्लान दिखाएंगे, जो आपके लिए अच्छा हो वही प्लान। ऐसा कोई ऐसा भी प्लान होता है जिसमें कई बार हम लोगों को ज़्यादा प्रॉफिट होता है और हो सकता है कस्टमर को उसमें कम प्रॉफिट हो, बट हमारे साथ, हमारे केस में कभी भी आपको ऐसी शिकायत नहीं मिलेगी। हम हमेशा कस्टमर सेंट्रिक अप्रोच लेके चलते हैं। हमारे कस्टमर का बेनिफिट ही हमारा पहला प्रेफरेंस है। अब ट्रांसपेरेंटी और ट्रस्ट, अगर आप हमारे से इंश्योरेंस लेते हैं तो ये हम गारंटी देते हैं कि आप हमारे ऊपर फुली ट्रस्ट कर सकते हैं। हम जो कहेंगे वही वो चीज़ आपको गारंटीड मिलेगी ही। हमसे कांटेक्ट करने के लिए आप पहले तो हमारी वेबसाइट पे भी जा सकते हैं ऑनलाइन, Apna Insurance Wala dot co dot in में, और ये हमारी ईमेल आईडी है, इसमें आप हमें ईमेल करके कोई भी क्वेरी पता कर सकते हैं। ये पर्सनल फ़ोन नंबर है, इसमें आप पहले व्हाट्सअप में अपनी जो भी क्वेरी है वो बताइए, फिर आपको कॉल बैक की जाएगी। हमारी वेबसाइट दी गई है। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर आप गूगल में जाएंगे और लिखेंगे Apna Insurance Wala उपासना वाजपेयी, तो आपके सामने इस तरीके से जब आप गूगल पे लिखेंगे तो आपके सामने हमारी वेबसाइट खुल जाएगी। पहले नंबर पे हमारा LinkedIn अकाउंट होगा और दूसरे नंबर पे आपको Apna Insurance Wala dot co dot in नाम से हमारे बारे में पूरी डिटेल मिल जाएगी और इसके अलावा हमारे प्लान्स के बारे में भी आपको डिटेल मिल जाएगी इसमें। जब आप वेबसाइट पे क्लिक करके आते हैं तो इस तरीके की स्क्रीन आपके सामने आएगी, जिसमें हमारे पास, जिसमें हमने पूरे मेन्यू में दिया गया है आपको इन्वेस्टमेंट प्लान्स के बारे में जानना है, चाइल्ड प्लान के बारे में जानना है या कोई अदर प्लान के बारे में जानना है, तो इन सब में आपको वो सारे प्लान मिल जाएंगे। अभी ये नई वेबसाइट लॉन्च हुई है तो इसमें धीरे-धीरे काम चल रहा है, प्लान्स और ऐड किए जा रहे हैं, तो आप हमारे साथ बने रहिए। तो हम धीरे-धीरे आपकी सारी क्वेरी से रिलेटेड ब्लॉग्स बनाएंगे और आर्टिकल्स बना के इसमें ज़रूर आपको प्रोवाइड कराएंगे। Thank you everyone for watching this video और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें।